Hello everyone, this is class 10th, chapter 6, triangles. We have completed the chapter number 5, arithmetic progression. वहाँ पे हम लोगों ने ऑलमोस्ट ऑल टाइप के सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लिए हैं, देख लिए हैं। जो कुछ थोड़े बहुत क्वेश्चन रह गए होंगे, सेम टाइप के क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं, बस उनमें डिजिट्स चेंज होता है, तो वो मैंने आपके प्रैक्टिस के लिए छोड़ रखा है। बाकी जितना क्वेश्चन आ सकता था वो मैंने सब करा दिया है। कुछ सिलेबस को रिड्यूस किया गया, वो मैंने भी नहीं बताया अपने चैनल पे, क्योंकि टाइम भी कम है और एक्स्ट्रा पढ़ने से इस टाइम जो है बहुत फ़ायदा नहीं होगा आपको। लास्ट में एग्ज़ाम में आप जाके फंस जाओगे, क्योंकि इस साल का जो लेवल है मॉडरेट रखा जाने वाला है, तो उस हिसाब से आपको जितनी नॉलेज आए उतनी परफेक्ट आए, ये बहुत ज़रूरी है। तो जितना सिलेबस पढ़ा दिया जा रहा है वो बहुत ही आपके लिए परफेक्ट है और उसी का आप बार बार रिपीटेड रिवीजन करें, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। बाकी सिलेबस तो पूरा कवर करा ही जा रहा है। ये जो चैप्टर सिक्स है ट्रायंगल्स, आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, तो उसकी कुछ बातें और यहाँ की कुछ बातें लेके हम चलेंगे। इंट्रोडक्शन आप देख पा रहे हो, you are familiar with triangles and many of their properties you from your earlier classes. आप ट्रायंगल्स से पहले ही परिचित हो और आपने लास्ट क्लास में और भी पुरानी क्लासेस में बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ को पढ़ रखा है। पता नहीं आपको याद होगा कि नहीं होगा। क्लास एट में भी ट्रायंगल्स पढ़ाया जाता है, एरिया वगैरह फाइंड करना सिखाया जाता है और उस ट्रायंगल, एक छोटे ट्रायंगल से बड़े बड़े इमेजेस बना के उसमें रेक्टेंगल ऐड करके एरिया फाइंड करना सिखाया जाता है। क्लास नाइन्थ में भी ऐसा कुछ है। In class ninth you have studied congruency of triangles in detail. यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लिखी है, कॉन्ग्रुएंसी। आपने क्लास नाइन्थ में कॉन्ग्रुएंसी पढ़ा था। कॉन्ग्रुएंसी तो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है और उसको आपने डिटेल में पढ़ा था। Recall that two figures that are said to be congruent if they have the same shape and same size. तो याद है आपको कि क्लास नाइन्थ में जब आपने पढ़ा था कॉन्ग्रुएंसी के बारे में, तो ये बताया गया था कि टू फिगर अगर हैं और वो सेम शेप, शेप और सेम साइज़ के हैं तो उन्हें हम कॉन्ग्रुएंट कहते हैं। अगर आपने मुझसे पढ़ा था तो मैंने लास्ट टाइम आपको पढ़ाया भी होगा, कॉन्ग्रुएंसी वर्ड का मीनिंग होता है सर्वांगसम। सर्वांगसम का संधि विच्छेद करो तो होता है सर्व अंग समान, ऑल पार्ट्स इक्वल। तो जहाँ भी टू डायग्राम के ऑल पार्ट्स इक्वल हो जाते हैं, थ्री साइड्स और थ्री एंगल्स, वो हो जाता है congruent. In this chapter we shall study about those figures which have same shape but not necessarily same size. यहाँ पे हम ऐसे फिगर्स के बारे में पढ़ेंगे जिनका शेप सेम होता है लेकिन साइज सेम नहीं होता है।
है ना, sorry but not necessarily the same size, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उनका साइज जो है वो सेम हो। अब ये आपको और क्लियर कैसे होगा वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आपके सामने टू, टू टी शर्ट्स हैं जिनका शेप सेम है बट उनका साइज़ डिफरेंट है। तो ऐसे ही आप जब शॉप पे जाते हो कोई सामान लेने, टी शर्ट लेने, जीन्स लेने, तो आपको एक ही टी शर्ट के कई सारे साइज़ मिलते हैं। जैसे एस, एस फॉर स्मॉल हो गया, M for medium, L for large, फिर एक्सएल फॉर एक्स्ट्रा लार्ज, ऐसे करके बहुत सारे एक ही टी शर्ट, टी शर्ट एक ही होता है, उसका शेप आकार तो बिल्कुल एक ही होता है, लेकिन उसका साइज़ बिग होते जाता है, छोटा बड़ा होते जाता है। तो इस तरह के जो डायग्राम्स होते हैं इन्हें हम कहते हैं सिमिलर फिगर्स। और कॉन्ग्रुएंट में क्या होता था, क्लास नाइन्थ में क्या होता था, वहाँ पे सारे के सारे पार्ट्स, मतलब शेप तो सेम होना ही चाहिए, साइज़ भी सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है सिमिलैरिटी के केस में। अब देखिए आपके सामने है, in particular we shall discuss the similarity of triangles and apply this knowledge in giving a simple proof of Pythagoras theorem learned earlier. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स की स्टडी करेंगे और प्रूफ ऑफ पाइथागोरस थ्योरम को करेंगे जो हमने पहले पाइथागोरस का थ्योरम पढ़ रखा है। Can you guess how high the mountains say Mount Everest और distance of the of some long distant objects say moon have been found, find out, found out, sorry. Do you think these have been measured directly with the help of measuring tape? अब देखिए यहाँ से, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या आप गेस कर सकते हो कि माउंटेन्स की क्या हाइट होगी, जैसे माउंट एवरेस्ट मान लो हो गया, या डिस्टेंस ऑफ मून क्या होगी, या distance of very different objects क्या होगी, बहुत दूर दूर तक की चीज़ें होती हैं उनकी डिफ-, डिस्टेंस क्या होगी। हैव बीन फाइंड आउट, क्या ये कैसे पता लगाया गया होगा ये सारी चीज़ें। आपको क्या लगता है कि इन सभी ये जो चीज़ें हैं, जैसे माउंटेन की हाइट हो गया या फिर distance of moon and other celestial bodies है, क्या इसको मेजरिंग टेप से डायरेक्ट मेज़र किया गया होगा, मतलब टेप लेके पूरा नाप दिया गया होगा, क्या ऐसा है? तो एक बार के लिए आप सोचो, आगे तो यहाँ पर डिस्कशन में क्लियर हो ही जाएगा सब कुछ। पॉइंट है, in fact all these heights and distances have been find out, found out using the idea of indirect measurement, which is based on the principle of similarity of figures. See Example 7, question 15 of exercise 6.3 and also other chapters 8 and 9 of this book. तो वास्तव में ऐसा हुआ है कि ये जो हाइट और डिस्टेंस है, इन सभी को आइडिया ऑफ इनडायरेक्ट मेजरमेंट से फाइंड किया गया है। मतलब इनडायरेक्टली मेज़र कर लिया गया और उसका एक आइडिया लगा लिया गया कि ये कितने डिस्टेंस या कितने हाइट पे होगा, और जो कि कुछ सिमिलैरिटी के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है जो आगे आपको पढ़ने को मिलेगा। आप देख पा रहे हैं पॉइंट है 6.2 similar figures. In class 9 you have seen that all circles with the same radii are congruent, all squares with the same side are, uh, same side lengths are congruent and all equilateral triangles with same side lengths are congruent. तो क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा कि जितने भी सर्कल सेम रेडियस के होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। अब इसको और कैसे आप समझ पाओगे एक्सप्लेन करें तो, सपोज करो आपने 3 सेंटीमीटर के 3 सर्कल को ड्रॉ किया, 3 सेंटीमीटर रेडियस का, और उनको कट कर लिया, और जितने भी सर्कल्स 3 सेंटीमीटर रेडियस के कट किए उनको एक दूसरे के ऊपर रखा, सुपरपोज किया, ओवर कंपोज कर दिया, एक दूसरे के ऊपर ले जाके रख दिया, तो क्या वो दूसरे एक दूसरे को कंप्लीटली कवर कर ले रहे हैं? अगर वो कंप्लीटली कवर कर ले रहे हैं तो इसका मतलब वो कॉन्ग्रुएंट है, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो नहीं है। इन द सेम, और ये जाहिर सी बात है कि वो कम्प्लीटली कवर कर लेंगे। All squares with the same side length are congruent. जितने भी स्क्वायर होते हैं जिनकी लेंथ सेम साइड सेम, जिनकी साइड जो है सेम लेंथ की होती है, वो भी सब के सब क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। सेकेंडरी थिंग है, and all equilateral triangles with same side lengths are congruent. और जितने भी इक्विलेटरल ट्रायंगल्स हैं, क्या होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल? ऐसा एक ट्रायंगल जिसका ऑल एंगल्स 60 डिग्री हो, इक्वल हो, उसे इक्विलेटरल कहते हैं, और इस ट्रायंगल के ऑल साइड्स भी इक्वल होते हैं। तो सपोज करो आपने 4-5 क्या किया, डिफरेंट ट्रायंगल्स बना रखे हैं और सबकी साइड है 5 सेंटीमीटर और सभी के सभी इक्विलेटरल हैं, तो उन सभी को जब कट करके एक दूसरे के ऊपर रख रहे होंगे तो वो कम्प्लीटली कवर कर ले रहे होंगे। तो इस तरह के डायग्राम को हम कहते हैं कॉन्ग्रुएंट डायग्राम्स या congruent figures. Now consider any two और more circles, are they congruent? आप अब क्या करिए कि कोई दो ट्राय-, अ, सर्कल लीजिए रैंडम तरीके से, कोई भी छोटा बड़ा ले लीजिए, तो क्या वो सबके सब कॉन्ग्रुएंट हो गए? Since all of them do not have the same radius, they are not congruent to, uh, congruent to each other. अब देखो, अगर आप रैंडम तरीके से, मनचाहे तरीके से सर्कल लेते हो तो कभी आप स्मॉल कभी बिग ले सकते हो, तो क्या वो एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होगा? बिल्कुल नहीं होगा।
क्योंकि कोई किसी का रेडियस स्मॉल होगा, किसी का लार्ज होगा, किसी का मिनिमम होगा, किसी का मैक्सिमम होगा। जैसे आप अपने ही घर में देखो, चूड़ियाँ होती हैं, बैंगल्स जिसे हम कहते हैं, हाथ में पहनने वाला कड़ा होता है। तो लड़कों का जो कड़ा होता है वो काफ़ी चौड़ा बड़ा बड़ा होता है और गर्ल्स जो चूड़ियाँ पहनती हैं या कड़े पहनती हैं वो थोड़े से पतले होते हैं। तो क्या वो एक जो बैंगल है वो दूसरे कड़े को पूरी तरह से कम्प्लीटली कवर कर लेगा? नहीं कर पाएगा भाई। कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। तो अगर कम्प्लीटली कवर कर लिया तब तो हम कहेंगे कॉन्ग्रुएंट है, और अगर कम्प्लीटली नहीं कवर कर पाया तो हम कहेंगे कॉन्ग्रुएंट नहीं है। Note that some are congruent and some are not. ये याद रखिए कि कुछ कॉन्ग्रुएंट होते हैं और कुछ नहीं होते। But all of them have the same shape. लेकिन होता क्या है कि उन सभी का जो आकार है, शेप है, वो सेम होता है। और आकार उनका शेप होता कैसा है? वो होता है सर्कुलर, जिसे हिंदी में कहते हैं वृत्ताकार। कभी-कभी लोग कहते हैं गोल आकार का है, दैट टाइप ऑफ, है ना। यहाँ पे एक पॉइंट है, two similar figures have the same shape but not necessarily the same size. दो जो सिमिलर फिगर होते हैं उनका शेप, शेप सेम होता है लेकिन साइज सेम नहीं होता है। जैसा कि हमने अभी देखा था टी शर्ट में, टी शर्ट क्या था, एक स्मॉल टी शर्ट था, एक लार्ज था, उसी का वो लार्ज था, है ना। तो जब, जब सिमिलर, जब स्मॉल वाले का ही लार्ज हम लेने जाते हैं तो शेप तो उनका सेम होता है लेकिन साइज अलग-अलग होता है। तो ये आपको बहुत ही क्लियर होना चाहिए, शेप और साइज़ में क्या डिफरेंस है। शेप मीन्स होता है आकार, छोटा बड़ा, और साइज़ मीन्स होता है इक्वल, एकदम बराबर। जैसे आपने टू अगर पेन खरीद लें, विन गाइड कंपनी का पेन आता है, बटरफ्लो आता है, लिंक ग्लाइसर आता है, और दोनों को मिक्स कर दो, न्यू पेन हो, तो कौन, कौन पहला था कौन दूसरा था ये पहचानना ही मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसा इस तरह का शेप तो होता है कॉन्ग्रुएंट, लेकिन जो स्मॉल और लार्ज होता है वो होता है सिमिलर। यहाँ पे बात हो रही है कि two similar figures have the same shape but not necessarily the same size, therefore all circles are similar. इसीलिए जितने सर्किल होते हैं वो सभी के सभी सिमिलर होते हैं। सिमिलर का वर्ड मीनिंग हिंदी में देखो तो होता है समरूप। समरूप मीन्स होता है समान रूप वाला। आगे देखो तो शेप सेम हो गया, सिमिलर हो गया। What about two or more squares और two or more equilateral triangles. तो आप टू और मोर स्क्वायर्स और इक्विलेटरल ट्रायंगल के बारे में क्या सोचते हो? एक्चुअली वो भी सिमिलर ही होता है। As observed in the case of circles, As observed in the case of circles, here also squares are similar and equilateral triangles are similar. तो जैसा हमने सर्कल में देखा वैसे ही स्क्वायर और इक्विलेटरल ट्रायंगल भी सिमिलर होते हैं। From the above we can say that all congruent figures are similar. तो ऊपर के डिस्कशन से हम ये कह सकते हैं कि जितने भी कॉन्ग्रुएंट फिगर हैं वो सबके सब सिमिलर होते हैं।
But the similar figures need not be congruent, लेकिन जो सिमिलर फिगर हैं वो ज़रूरी नहीं कि कॉन्ग्रुएंट होंगे ही। तो अभी तक के हमने डिस्कशन में ये देखा कि सिमिलैरिटी क्या होती है, कॉन्ग्रुएंसी क्या होती है। एक बार मैं आपको याद दिला देता हूँ। कॉन्ग्रुएंट फिगर वो होते हैं जिनके ऑल पार्ट्स इक्वल हो, सिमिलर फिगर वो होते हैं जिनका शेप सेम हो, साइज़ छोटा बड़ा हो सकता है, उसमें आ, कोई मैटर नहीं करता। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं इसके आगे एक, एक पेज और भी जो है वो सिमिलैरिटी के बारे में डिस्कस करता है। तो लगातार टू पेजेस हैं वो आपको खुद से रीड करने हैं और फिर मैं उसका डिस्कशन भी करूँगा। फिर हम लोग एक्सरसाइज 6.1 को सॉल्व करेंगे। Thank you for attending the session. Thank you, thank you very much.